तो सारे भाइयों दी राम राम, एक बार फिर स्वागत है आपका द SONU BAALI में। या भाई दूसरी video है, उप मुख्यमंत्री के नाम पत्र लिखे हैं, इसमें दो पत्र ऐड करे हैं ताकि उनकी समस्या समाधान हो जाए और अपना जो विचार है जनता का सामने रखें। तो जो पहला पत्र भेजा है और साथ में video भी भेजी है भाई, उसकी video साइड में है और पत्र मैं पढ़ूँ हूँ। यो आया है गांव राखी तै, शाहपुर, राखी शाहपुर तै, जिला हिसार, तहसील नारनौंद तै। यह उप मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखे हैं, माननीय उप मुख्यमंत्री जी, मैं मोनू सन ऑफ मनीराम, गांव राखी शाहपुर का स्थायी निवासी हूं और मेरे गांव की गली लगभग दस साल से बंद पड़ी है। गांव का सरपंच कोई सुनवाई नहीं करता, घर से निकलना भी दूभर हो गया है। बारिश के दिनों में घरों में पानी घुस जाता है, जिससे हम लोग बहुत परेशान हैं। मेरी आपसे प्रार्थना है कि इसका कोई हल निकालें ताकि सुकून की ज़िंदगी जी जा सके। हमारा गांव हड़प्पाकालीन संस्कृति में आता है, फिर भी प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं देता। तो मेरी आपसे विनती है, आप इसका कोई ना कोई समाधान निकाल लें ताकि इतने दिनों से बंद पड़ी गली चल सके और समाधान हो सके। इन्होंने अपना फ़ोन नंबर दिया है छियानवे सात सौ पंद्रह जीरो तिहत्तर जीरो दो। मैं दोबारा फिर बता दूं, छियानवे सात सौ पंद्रह जीरो तिहत्तर जीरो दो। तो भाई यूँ तो था राखी था। तो दूसरा जो एप्लीकेशन है वो भी ज़्यादातर जो मोस्टली हैं वो निकासी को लेकर है, गलियों को लेकर है, ग्राम पंचायत की ही ज़्यादा शिकायतें हैं। तो यू भेजा है भाई नचार खेड़ा से, नचार खेड़ा उचाना में आवा है, जहाँ से हमारे एमएलए साहब उप मुख्यमंत्री जी हैं। ये लिखे हैं सेवा में उप मुख्यमंत्री जी, रामबज युवा जेजेपी कार्यकर्ता गांव नचार, यानी कि भाई इन्हें की पार्टी का कार्यकर्ता है और इन्हें की पार्टी का कार्यकर्ता थी एप्लीकेशन पूरा देनी पड़ रही है। निवेदन है कि हमारे गांव की फिरने वाली गली में पिछले एक साल से पानी भरा हुआ है और सरपंच को कई बार कह चुके हैं, लेकिन उनके कान पर जूं तक नहीं रेंगती। बीमारी का खतरा बना हुआ है। हमें आपसे उम्मीद है कि आप हमारी समस्या का समाधान जरूर करोगे।
तो उम्मीद करा हाँ कि समस्या का समाधान हो जाए। आपका शुभ चिंतक रामबज, युवा जेजेपी कार्यकर्ता, नचार खेड़ा, चौरानवे छः सौ पचहत्तर जीरो पच्चीस बयालीस, चौरानवे छः सौ पचहत्तर जीरो पच्चीस बयालीस। तो यू भाई साहब इनकी समस्या भेजी थी। तो मैं चाहूँगा कि इन video थी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और जो भी जिस गांव की समस्या है आप ज़्यादा से ज़्यादा उठावांगे ताकि इनका ऊपर जल्दी से जल्दी संज्ञान लिया जा सके। कि कोई भी संबंधित अधिकारी अगर संपर्क करना चाहे इन तक तो नंबर दे दिए हैं तो कर सके हैं। और जो उप मुख्यमंत्री जी को इन्होंने रिक्वेस्ट करी है, मैं चाहूँगा कि वो इनकी सुनवाई करें और इनका जो काम है वो बन जाए। एक बात तो ज़रूर निकल का आवा है कि या तो सरपंच में रोल है या सरकार में रोल है। अगर सरपंच में रोल है तो प्रशासन इसका ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं करता? क्योंकि हर जगह आपने देखा होगा कि कड़ियाँ निकासी की, कड़ियाँ नालियाँ की, कड़ियाँ गली की, तो यह जो ग्राम पंचायत तक जुड़ी हुई समस्या हैं ये सुन नहीं रहा कोई भी, ना ही सरपंच सुनता। पता नहीं तो बिल फर्जी पास होगा ना इनकी पेमेंट हो ले है और अपने अपने ढूंढ बनाना पर। क्योंकि पहला आप कोई भी गांव का सरपंच देख लो, पहला उसका घर वाई नहीं कही कर पुराने बुढ़े भाई रोटी पर रोटी धरने भी नहीं थी, और बाद में तीन तीन मंजिला कोठी गाड़ दे हैं, नए नए काम शुरू कर दे हैं। तो यू बेरा नहीं कौन सी खैन में हाथ लाग जे है, तो वह तो चल ठीक है यार, वो काम है उनके करे जाओ, लेकिन यार जनता का दिल मत दुखाओ यार, जनता का दिल मत दुखाओ, काम करो आप, आप जनता की समस्याओं का समाधान करने के लिए बनाए हो। अगर ग्रांट इश्यू नहीं हो रहे हैं तो खुल के ना कहो ना, ग्रांटे को दे रहे करते देवा, लेकिन मैं कह कुकर देवा, पहला ये मोकला सौदा देबे बैठे हैं। तो ऐसा कोई बिल पास होना चाहिए कि इनकी आई बारी आईटीआर लाग है, ऑटोमेटिक ऑटो जनरेटेड होनी चाहिए, ऑटो जनरेटेड भाई साढ़े चार साल होए नहीं आरटीआई डच दे ही लैग जे और सारा हिसाब दिया जावे इनका, सारा हिसाब जद इन पर लिया जाओगा तो जद जाकर ना थोड़ा सा सुधार हो उसका। आप इस video की ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दियो भाई, ऊपर तक पहुंचाने की कोशिश करियो। संबंधित अधिकारी अगर इनका बारे में कोई भी संज्ञान लेना चाहो तो फ़ोन नंबर इनमें दे रखे हैं, आप मिल सको हो। आपकी भी जो समस्या है आप मेरा व्हाट्सअप नंबर पर एक एप्लीकेशन का रूप में लिख सको हो, और उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री, कोई और मंत्री, एमएलए जिसका नाम भी आप पत्र लिखना चाहो तो मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से वह ज़रूर जनता का शामिल रखूँगा। मिला हाँ नेक्स्ट एक बढ़िया सी video में, तब तक के लिए सारे भाइयों ने जय हिंद, वंदे मातरम।